Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav जी से आज पटना में ईडी की टीम पूछताछ करने जा रही है और अब से महज कुछ देरी के बाद तेजस्वी यादव ईडी ऑफिस पहुंचने जा रहे हैं। पटना के बैंक रोड स्थित ईडी ऑफिस में तेजस्वी यादव से पूछताछ होने जा रही है। ये पूछताछ landforjob scam मामले में होने जा रही है और आपको जानकारी देते चले कि पूरे देश में ईडी ने हड़कंप मचा रखा है। पटना से लेकर दिल्ली तक, दिल्ली से लेकर मुंबई तक और मुंबई से लेकर हरियाणा तक और हरियाणा से लेकर झारखंड तक ईडी ने बवाल मचा रखा है। एक तरफ जहां मुंबई में शिवसेना के विधायक से ईडी पूछताछ कर रही थी, वहीं भूपेंद्र सिंह हुड्डा हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री से पूछताछ की गई है। वहीं आपको बताते चले कि अब झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का लोकेशन ईडी ट्रेस नहीं कर पा रही है और बताया जा रहा कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन फरार चल रहे हैं। एक राज्य का मुख्यमंत्री फरार चल रहा है और उसको ईडी ट्रेस नहीं कर पा रही है कि आखिर झारखंड के मुख्यमंत्री को आसमान खा गया या फिर पाताल निकल गया। वहीं Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से आज ईडी की टीम, जो कि स्पेशल ईडी की टीम कही जा रही है और दिल्ली से आई है स्पेशल पूछताछ करने के लिए, वो आज तेजस्वी यादव से पूछताछ करने वाली है। वहीं आपको जानकारी देते चले कि कल यानी कि बीते कल lalu प्रसाद यादव से ईडी ने लगभग 10 से साढ़े दस घंटे तक पूछताछ की थी, यानी कि सुबह 11 बजे से लेकर रात के 10 बजे तक उनसे पूछताछ हुई और इस दौरान राजद कार्यकर्ताओं ने पूरे पटना में बवाल मचा रखा था। एक तरफ lalu प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य, जिन्होंने lalu प्रसाद यादव को किडनी दिया था, वो सिंगापुर में बैठकर नीतीश कुमार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को खुलेआम धमकी दे रही थी। नीतीश कुमार को गिरगिट कुमार बता रही थी। ईडी और cbi को नरेंद्र मोदी का जमाई यानी कि दामाद बता रही थी। उधर lalu प्रसाद यादव के समर्थक पूरे Bihar में बवाल मचाए हुए थे। जब तक ईडी की पूछताछ lalu प्रसाद यादव से चलती रही, हजारों की संख्या में आरजेडी के कार्यकर्ता ईडी ऑफिस के बाहर जमे रहे और आज भी वही होने जा रहा है जब तेजस्वी यादव से पूछताछ होने जा रही है। आपको बताते चले कि कल बीते कल lalu प्रसाद यादव से पूछताछ हुई है, आज तेजस्वी यादव से पूछताछ हो रही है। 9 फरवरी को rabri devi से पूछताछ होने वाली है और उसके ठीक बाद misa bharti से पूछताछ होने वाली है। यानी कि कहीं ना कहीं lalu प्रसाद यादव का पूरा का पूरा परिवार संकटों में घिरता हुआ दिख रहा है और ऐसा लग रहा है कि जैसे मुसीबत lalu प्रसाद यादव के दरवाजे को खटखटा रही है और खटखटा चुकी नहीं है बल्कि अब एंटर कर चुकी है। lalu प्रसाद यादव की गिरफ्तारी की आशंका भी जताई जा रही थी जब शाम होते होते 500 से ज़्यादा सीआरपीएफ के जवानों की तैनाती ईडी ऑफिस कर दी गई। इसके बाद ये कयास लगाया जाने लगा कि हो सकता है कि लालू प्रसाद यादव की को ईडी गिरफ्तार कर ले, इसीलिए सुरक्षा व्यवस्था बढ़ाई जा रही है। सीआरपीएफ की बटालियन को नियुक्त किया गया है, सुरक्षा बलों की तैनाती की गई है। हालांकि लालू प्रसाद यादव की कल गिरफ्तारी नहीं हुई। काफ़ी सारे लोगों का यह भी कहना है कि लालू प्रसाद यादव छिहत्तर वर्ष के हो चुके हैं, बीमार चल रहे हैं। ईडी को उनको ना तो मेंटल टॉर्चर करना चाहिए और ना ही फिजिकल टॉर्चर करना चाहिए। जो खबर निकल के सामने आ रही है उसके अनुसार बताया जा रहा कि कल लालू प्रसाद यादव से ईडी ने पचास सवाल पूछे थे और लालू प्रसाद यादव अपने सवालों में फंस चुके हैं। आखिर उन्होंने ईडी के 50 सवालों का जवाब देते हुए कुछ ऐसा उनके मुंह से निकल गया जिसके बारे में बताया जा रहा कि लालू प्रसाद यादव फंस चुके हैं और अब ईडी उनको कभी भी गिरफ्तार कर सकती है। गिरफ्तारी की तलवार तो तेजस्वी यादव पर भी लटक रही है और आज ईडी उनसे पटना के बैंक रोड स्थित ईडी कार्यालय में पूछताछ कर रही है। और आपको बताते चले कि शाम तक जैसे ही इसमें कुछ नया अपडेट आएगा या इस मामले में जैसे ही कुछ नया अपडेट आएगा हम आप लोगों तक जरूर पहुंचाएंगे। लेकिन आज भी Bihar में राजद कार्यकर्ताओं द्वारा बवाल होना तय माना जा रहा है और ऐसा हमेशा होता है कि जब भी लालू प्रसाद यादव, rabri devi या उनके परिवार के किसी सदस्य से ईडी या cbi पूछताछ करती है तो उनके पार्टी के नेता और कार्यकर्ता बवाल मचाते रहते हैं। वहीं आपको जानकारी देते चले कि कल जब लालू प्रसाद यादव से पूछताछ हो रही थी उस समय उनकी बेटी misa bharti सामने स्थित महादेव मंदिर में भगवान के सामने हाथ जोड़ करके लालू प्रसाद यादव की सलामती की दुआ कर रही थी। ये वही लालू प्रसाद यादव हैं, ये वही तेजस्वी यादव हैं, ये वही तेज प्रताप यादव हैं और उनकी पार्टी के नेता जो कि प्रभु श्री राम का अपमान करते थे, भगवान का अपमान करते थे, राम मंदिर बनने पर सवाल किया करते थे कि राम मंदिर की जगह अस्पताल और स्कूल बनना चाहिए। तो आखिर misa bharti को क्या जरूरत पड़ गई कि वो मंदिर में जाकर हाथ जोड़ रही थी, वो किसी अस्पताल में चली जाती, वो किसी स्कूल में चली जाती। इन सारे मुद्दों पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, अपनी प्रतिक्रिया देना ना भूलें। जुड़े रहे हमारे साथ, जैसे ही कुछ नया अपडेट आएगा हम आप लोगों तक जरूर पहुंचाएंगे। जय हिंद, जय भारत।